हैलो फ्रेंड्स, मैं ट्राविं डाइटिशन कामना तल्रेजा और यह है कश्मीर ब्लॉक सीरीज का एपसोड टू पिछले एपिसोड में आपने देखा कि हम श्री नगर एरपोर्ट में लैंड किये हमारी फ्लाइट डेड़ गंटा लेट थी तो हम पहुंचे लगभग धाई बजे दोपहर के हमने जो पैकेज बुक किया था वो फाइब नाइट और सिक्स डेस का था हमें लेने केसर भाई जो कि टैक्सी ड्राइवर थे वो आग चुके थे और वो हमें ले गये अपने पहले होटल जो था गोल्ड़न सैंड होतल हम जैसे ही होटल पहुंचे बाहर का विउयू कुछ इस तरीके का था और अंदर जाके होटल की रिसफशन एरिया में पहुंचे हम तो बहुत ही खुभसूरत रिसफशन एरिया था तो यह है आपकर reception एरिया जैसा कि आप देख सकते हैं आपर सोफे लगे हुए हैं और उपर झामेर भी बहुत प्यारा है और यहाँ पर reception पर मेरे husband और मेरे प्योटे खड़े हैं मेरी बोकी भी और मेरे husband कुछ फॉर्मल्टी पूरी कर रहे हैं जैसे ही फॉर्मल्टी पूरी होती है हम रिसेप्शन एरिया में आ गए हैं और पीछे जो आप ग्लास डोर देख रहे हो वहां रेस्टुरेंट है और रेस्टुरेंट का सीन कुछ इस तरीके का है तो अपने फॉर्मल्टी पूरी करने के बाद हम लिफ्ट में चड़े और सीथे पहुच गया अपने रूम था तो बहुत सुन्दर लेकिन थोड़ा चोटा था तीन बैट्स थे एक डबल बैड और एक सिंगल बैड और एक वाश्रूम अटेश्ट था जो काफी बड़ा था रूम के कमपारिजन में और इन्होंने आप एक ड्रेसिंग टेवल दिया हुआ था एक टीवी भी था और एक वाट्रोब भी था और पीछे एक वाश्रूम था जैसा कि मैंने बोला हो काफी पड़ा था तो रूम में सटल होने के बाद हम लोग ने थोड़ा कुछ खाया डा मुगल गार्डन यहाँ पर टोडल 6 मुगल गार्डन है जिसमें से एक निशाद गार्डन, एक शाली मार बाग, चश्मे शाही, परीमहल, etc. हम जा रहे थे निशाद गार्डन निशाद गार्डन का रास्ता डल लेक के साइट से होते हुए जाता है और यह रास्ता इतना ख पहुछते ही हमने लिए टिकेट्स हमने यहां से टिकेट लिए एडल्स की चौबिस रुपए और बच्चों की बारा रुपए और यहां से इसका एंट्रेंस है और जैसे ही हम अंदर आते हैं मजारों कुछ इस तरीके का है और क्या नहीं तो नहीं और फिर इस सीड़ी नुमा रास्ते से होते हुए हम पहुचे मुगल गार्डन के अंदर जैसे ही हम सीड़ियां चड़के उपर पहुचते हैं क्या खुबसूरत नजारा मिलता है हमें खुबसूरत पेड़ और उससे भी खुबसूरत पहार और यहां से हम इस नजारे को रेकॉर्ड करते हैं मुगल कार्डन में घूमना बहुत पढ़ता है और गुमते गुमते सच मानिया मैं तो बहुत थक चुकी थी लेकिन मजा भी बहुत आ रहा था मेरे हजबन डेसलर से बच्चों की फोटो खिशने की कोशिश कर रहे थे और वहां पे एक अच्छा फोटो सेशन चल रहा था आज वहां भीट भी बहुत थी क्योंकि लोकल्स भी बहुत सारे यह वहां पे आयोए थे इतना खुबसूरत गार्डन है हमें गार्डन देखने आये हैं यह कुछ डिफरिंट ही फ्लावर है जैसे कि आप देख सकते हैं वहां पे पहुत ही खुबसूरत रंग बे रंगे अलग अलग तरीकी के ऐसे ऐसे फ्लावर्स थे जो शयद मैं आपे कभी नहीं देख पाती हरिद्वार शहर में वहां पे रोजिस की तो क्या वेराइटी थी वाइट रोज था रेड रोज था कलरफुल रोज थे आप भी पक्षिर की आवाज सुन रहे होंगे मेरे साथ देखिए कि इतनी खुबसूरत आवाज आ रही है और यहां मेरे हस्बन तानी और सौमे की फोटोस कीच रहे थे सौमे थोड़ा थका हुआ था था तो उसका मूट थोड़ा उकड़ा हुआ था बट उसने भी एंजॉय किया उस गार्डन में गूंते गूंते सच माने मैं यही सोच रही थी कि कश्मीर को जन्नत यूही नहीं का जाता यहां एक अजीब सा सुकून है इस जगे को वापस छोड़के आने का मन नहीं करता अगर आप एक बर महाँ चले जाओ तो मैं वहां के हर एक एहसास को हर एक खुश्बू को हर एक हवा के जोगे को अपने साथ लेकर आना चाह रही थी और उन्हें बहुत ही करीब से महसूस कर रही थी मेरी आखें उन नजारों को देखके ठाक ही नहीं रही थी आप भी देख सकते हैं वहां के खुबसूरत नजारे कि अजारे कि अंत खबने कि अंत कि अंत कि अंत कि अंत कि कि निशाद करदन की ठीक सामने ही डल लेक पड़ता है इसलिए निशाद गार्डन से डल लेक का व्यू बहुत ही खुबसूरत नजर आता है जैसा कि आप देख सकते हैं जब हम वापस लॉट रहे थे तो उस रास्ते से आपको डल लेक का बहुत ही खुबसूरत व्यू नजर आ रहा है जैसा एंटरेंस था ठीक वैसे ही सीडिया उतरते हुए इसका एक्जिट था और हम बाहर आ गए बाहर आकर वहां पर कुछ लोकल शॉप्स थी जहां पर स्ट्रीट फूड मिल रहा था और हमने पकोड़े लिए जो बहुत ही टेस्टी थे और उसके बाद हम एक बार फिर निकल पड़े अपनी अगली डेस्टिनेशन की और तो शाम को हम कहां घुमने जा वाले हैं यह कराइब जरूर कीचे